एक बार नारद मुनि भगवान विष्णु के पास पहुंचे और जिज्ञासा भरे स्वर में बोले,
प्रभु, आपकी माया क्या है? संसार के लोग आपकी माया के प्रभाव से सुख और दुख का अनुभव करते हैं, लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि आपकी माया वास्तव में क्या है।
भगवान विष्णु ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया,
नारद, यदि तुम मेरी माया को समझना चाहते हो तो तुम्हें मेरे साथ पृथ्वी पर चलना होगा। वहां मैं तुम्हें अपनी माया का अनुभव कराऊंगा।
भगवान विष्णु नारद मुनि को एक विशाल रेगिस्तान में ले गए। वहां दूर दूर तक न कोई इंसान था और न कोई जीव। रेगिस्तान की तपती रेत पर चलते चलते नारद मुनि को भूख और प्यास का एहसास होने लगा। कुछ समय बाद उन्हें एक छोटी सी नदी दिखाई दी। नारद मुनि अपनी प्यास बुझाने के लिए नदी की ओर बढ़े। तभी उनकी दृष्टि एक सुंदर युवती पर पड़ी। नारद मुनि उस युवती के सौंदर्य से मंत्रमुग्ध हो गए और उससे पूछा,
तुम इस वीरान स्थान पर क्या कर रही हो?
मैं पास के नगर की राजकुमारी हूं और अपने सैनिकों के साथ रास्ता भटक गई हूं। नारद मुनि ने राजकुमारी को उसके राज्य में वापस पहुंचाया। वहां पहुंचकर राजकुमारी ने अपने पिता को सारी बात बताई। राजा ने प्रसन्न होकर अपनी पुत्री का विवाह नारद मुनि से कर दिया और स्वयं संन्यास ले लिया। नारद मुनि अब राजा की तरह सुखमय जीवन बिताने लगे और वे भगवान विष्णु को भूल गए, जो नदी किनारे उनका इंतजार कर रहे थे। समय बीतने के साथ नारद मुनि को दो संतानें हुईं। नारद जी अपने परिवार और राज्य को देखकर बहुत खुश थे, लेकिन एक दिन राज्य में अत्यधिक बारिश हुई और बाढ़ आ गई। सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए भागने लगे। नारद मुनि भी अपनी पत्नी और बच्चों के साथ नाव में बैठकर सुरक्षित स्थान की तलाश में निकल पड़े, लेकिन बाढ़ के तेज बहाव में उनकी पत्नी बह गई। नारद मुनि अत्यंत दुखी हो गए। कुछ समय बाद नारद मुनि उसी नदी के किनारे पहुंचे जहां वे पहले भगवान विष्णु के साथ आए थे। वे जोर जोर से रोने लगे।
मेरी पत्नी, मेरे बच्चे, सब कुछ नष्ट हो गया। अब मैं क्या करूंगा?
जैसे ही नारद मुनि नदी में कूदने लगे, भगवान विष्णु ने उनका हाथ पकड़ लिया और कहा,
नारद, रुको, यह सब मेरी माया थी। जो कुछ भी तुम्हारे साथ घटित हुआ वह सब मेरी माया का खेल था।
अब नारद मुनि समझ गए कि जो कुछ भी उनके साथ हुआ वह भगवान की माया थी। उन्होंने भगवान विष्णु के चरणों में सिर झुका दिया और कहा,
प्रभु, अब मैं आपकी माया को समझ गया हूं।
भगवान विष्णु ने मुस्कुराते हुए नारद मुनि को आशीर्वाद दिया और उन्हें अपनी माया का सच्चा अर्थ समझा दिया। एक बार देवर्षि नारद ने भगवान विष्णु से पूछा,
भगवान, आपका सबसे बड़ा भक्त कौन है?
भगवान विष्णु नारद जी के मन की बात समझ गए।
लेकिन उन्होंने कहा,
नारद, एक गांव में एक साधारण किसान है, वो मेरा सबसे प्रिय भक्त है।
नारद जी को भगवान विष्णु का उत्तर सुनकर थोड़े से निराशा हुई। वह बोले,
प्रभु, मैं भी तो आपका भक्त हूं। क्या मैं आपका प्रिय नहीं हूं?
नारद, तुम उस किसान की दिनचर्या देखो, फिर मुझे आकर बताओ।
नारद जी उस विष्णु भक्त किसान के घर पहुंचे। उन्होंने देखा कि किसान सुबह उठकर कुछ देर भगवान विष्णु का स्मरण किया,
गोविंद हरि हरि गोविंद। हे भगवान, आप यूं ही सदा मेरे ऊपर अपनी कृपा बनाए रखना। मुझे और कुछ नहीं चाहिए प्रभु।
फिर रूखी सूखी रोटी खाकर खेत जोतने चला गया। शाम को लौटा तो वे बैलों को चारा और पानी देकर फिर कुछ देर भगवान विष्णु का नाम लिया और रात को खाना खाकर सोने चला गया। अब नारद जी उसकी एक दिन की दिनचर्या को देखकर भगवान विष्णु के पास गए। फिर नारद जी बोले,
प्रभु, मैंने देखा कि वह किसान आपका नाम लेने का समय भी नहीं निकाल पाता, फिर वह आपका सबसे प्रिय भक्त कैसे बन गया? मैं तो दिन रात आपके नाम को जपने के सिवाय और कोई काम करता ही नहीं हूं।
भगवान विष्णु ने नारद जी की बात को टालते हुए एक लबालब अमृत से भरा कलश उन्हें देते हुए कहा,
नारद, इस कलश को लेकर तीनों लोकों की परिक्रमा करो, लेकिन ध्यान रखना इसकी एक भी बूंद नीचे नहीं गिरनी चाहिए, क्योंकि अगर एक बूंद भी नीचे गिरी तो तुम्हारा अब तक का किया गया सारा पुण्य खत्म हो जाएगा।
नारद जी ने चुनौती स्वीकार की और कलश को लेकर तीनों लोकों की यात्रा पर निकले। यात्रा पूरी करने के बाद भगवान विष्णु को वह कलश दिया।
प्रभु, कलश की एक बूंद भी नीचे नहीं गिरी।
नारद, परिक्रमा के दौरान तुमने कितनी बार मेरा स्मरण किया?
प्रभु, मेरा सारा ध्यान कलश पर था, मैं एक बार भी आपका स्मरण नहीं कर पाया।
तुम परिक्रमा के दौरान एक बार भी अपना ध्यान कलश से हटाकर मेरा स्मरण नहीं कर सके, जबकि वह किसान अपने सभी काम करते हुए दिन में कम से कम दो बार में मेरा स्मरण करना नहीं भूलता। तो बताओ, वह मेरा सबसे बड़ा भक्त हुआ या तुम हुए? सबसे प्रिय भक्त तो वह होता है जो अपना कर्म करते हुए प्रेम से मेरा स्मरण भी करता रहता हो।
भगवान विष्णु की यह सारी बात सुनकर नारद जी का सबसे प्रिय भक्त होने का अहंकार खत्म हो गया। कुछ पंडितों ने एक औरत को सलाह दी।
घर में तू विष्णु जी की मूर्ति स्थापित कर और भोजन करने से पहले उनके समक्ष अन्न की थाली रखकर कहना, विष्णु अर्पण। अगर पानी पीना हो तो पहले गिलास को विष्णु जी के आगे रख कर कहना है, विष्णु अर्पण।
महिला ने इस आदत को इतना अपना लिया कि वह कुछ भी करने से पहले मन ही मन विष्णु अर्पण कहती, फिर वह काम करती। इस आदत का प्रभाव इतना गहरा हो गया कि एक दिन जब उसने घर का कूड़ा इकट्ठा किया और उसे फेंकने लगी तो उस समय भी कह दिया, विष्णु अर्पण। उसी समय वहीं पास से नारद मुनि गुजर रहे थे। उन्होंने जब यह सुना तो उस महिला को एक थप्पड़ मारते हुए कहा,
तुम भगवान को कूड़ा अर्पण कर रही हो।
Vishnu जी के प्रेम में रंगी औरत थप्पड़ पड़ते ही बोली, Vishnu अर्पण। यह सुन नारद मुनि का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। नारद जी ने दूसरे गाल पर भी एक थप्पड़ मारते हुए कहा,
अब तू थप्पड़ भी भगवान विष्णु को अर्पित कर रही है।
फिर भी महिला बिना किसी रुकावट के Vishnu अर्पण कहती रही। नारद मुनि गुस्से में वैकुंठ धाम पहुंचे और वहां देखते हैं कि Vishnu जी के दोनों गालों पर उंगलियों के निशान बने हुए हैं। निशान देखकर वे चौंक गए। उन्होंने पूछा,
भगवान, यह क्या हो गया? आपके चेहरे पर यह निशान कैसे पड़े?
नारद, थप्पड़ मारो भी तुम और पूछो भी तुम।
प्रभु, मैं आपको थप्पड़ कैसे मार सकता हूं?
नारद, जिस महिला ने कूड़ा फेंकते हुए Vishnu अर्पण कहा था और तुमने उसे थप्पड़ मारा, तो वह थप्पड़ उसने मुझे अर्पण कर दिया था। ये उसी अर्पित थप्पड़ के निशान हैं जो आपने उसे मारे थे।
इस कहानी का नैतिक यह है कि हमारी श्रद्धा और समर्पण की गहराई महत्वपूर्ण होती है, न कि क्रिया का बाहरी रूप। इसके अलावा यह कहानी जल्दबाजी में किए गए निर्णयों और क्रियाओं से सावधान रहने की भी सीख देती है। जैसा कि नारद मुनि को एहसास हुआ कि उनके कार्यों ने अनजाने में भगवान विष्णु को प्रभावित किया। मध्य प्रदेश के एक गांव में चतुर्भुज भगवान का एक सुंदर मंदिर स्थित है। यहाँ भक्ति भाव से और पूर्ण आचार विचार के साथ भगवान की आराधना और पूजा की जाती है। मंदिर के पुजारी की एक वृद्ध माँ थीं, जो पूजा में उनका सहयोग किया करती थीं। पर एक दिन अंधेरे में वे गिर पड़ी और उनकी कूल्हे की हड्डी टूट गई। अब वे चल फिर नहीं पाती थीं, बस घसीट घसीट के जैसे तैसे मंदिर आ जाती थी। वे ठाकुर जी की ठीक से सेवा ना कर पाने की वजह से बहुत दुखी रहती थीं और अक्सर देवता को कठोर शब्दों में फटकार लगाती रहती थीं। हे ठाकुर जी, क्या मेरी इतनी भक्ति, इतना समर्पण तुम्हारी नजर में इतना तुच्छ है कि मेरे दुख और पीड़ा का तुम्हें कोई भान नहीं? मेरा कूल्हा तोड़ने की यह कैसी लीला है? पीछे से पुजारी जी ने कहा,
मां, इसमें ठाकुर जी की कहां गलती है कि तुम रोज आकर इन्हें कठोर वचन सुनाती हो।
अब माताजी के सब्र का बांध टूट चुका था। एक सुबह भोर के पहले प्रकाश में वृद्धा जैसे तैसे खिसकती हुई मंदिर तक पहुंची और गर्भगृह का ताला खोला और अंदर से बंद कर दिया। इधर उनके पुत्र पुजारी जी जब नित्य की तरह मंदिर पहुंचे तो गर्भगृह को अंदर से बंद पाकर चिंतित हो उठे।
अरे यह क्या, गर्भगृह का द्वार अंदर से क्यों बंद है? कहीं कोई चोरी तो नहीं हो गई?
पुजारी जी जोर जोर से दरवाजा खटखटाने लगे कि तभी अंदर से माताजी की आवाज आई, ठहरो खोलती हूं।
मां, तुम अंदर कैसे? सब ठीक तो है ना? कृपया दरवाजा खोलो, मेरा मन बड़ा विचलित हो रहा है।
वृद्धा सामान्य स्वस्थ रूप से चलकर दरवाजे तक आईं और दरवाजा खोल दिया। उन्हें टूटे कूल्हे की पीड़ा से मुक्त देखकर सब आश्चर्यचकित थे।
मां, यह चमत्कार कैसे हुआ? आप तो चल नहीं पा रही थीं, अब आप आप चल कैसे रही हैं?
भगवान चतुर्भुज की कृपा है बेटा। मैं आज चतुर्भुज भगवान से लड़ाई करने आई थी। मैंने उनसे कहा, तुमने मेरा कूल्हा क्यों तोड़ा? अगर तुमने इसे अभी ठीक नहीं किया तो मैं तुम्हारा कूल्हा तोड़ दूंगी। मैंने चंदन वाला चकला उठाया, पर तभी उन्होंने मेरी कमर पर हाथ फेरकर मेरा कूल्हा जोड़ दिया और मैं ठीक हो गई।
मां, तुम्हारी दृढ़ आस्था ने भगवान को भी हिला दिया। आपने हम सभी को सिखा दिया कि अगर मन में विश्वास हो तो भगवान भी सुनते हैं।
बुढ़िया की बातें सुन गांव के लोगों ने उसकी आस्था की वाहवाही की। इस घटना ने न सिर्फ पुजारी और ग्रामीणों को बल्कि हम सबको एक महत्वपूर्ण पाठ सिखाया। विश्वास और भक्ति की शक्ति अद्भुत होती है और सच्चे दिल से की गई प्रार्थना कभी अनसुनी नहीं जाती। हमें हमेशा भगवान की भक्ति निष्कपट भावना से करती रहनी चाहिए। हे ठाकुर जी महाराज, जैसे वृद्धा की सेहत स्वस्थ कर दी वैसी सबकी करना।